नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेंगे e shram card के बारे में। जैसा कि सब लोग जानते हैं कि भारत सरकार गरीब कल्याण के लिए कई सारी स्कीम चला रही है। इन स्कीम का लाभ लेकर आप अपने जीवन में सुधार कर सकते हैं। अगर आप रोज़ाना मजदूरी करते हैं, श्रमिक हैं, कृषि श्रमिक हैं, कंस्ट्रक्शन कर्मचारी हैं, सब्जी विक्रेता हैं, रोड पे दुकान लगाते हैं, तो ये e shram card की स्कीम का लाभ आप ले सकते हैं, जो कि भारत सरकार के द्वारा पूरे भारत के मजदूर परिवार के लिए शुरू किया गया है। इसके जरिए उत्तर प्रदेश के मजदूरों को एक हज़ार रुपये प्रति माह और दो लाख रुपए एक्सीडेंटल बीमा प्रदान किया जाएगा। इस योजना को असंगठित क्षेत्र में कार्य करने वाले मजदूरों के लिए लाया गया है, ताकि उन्हें आर्थिक व अन्य तरीकों से लाभ दिया जा सके, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट तरीके से। अगर आप इस कार्ड के लिए आवेदन करने जा रहे हैं तो कुछ बातों को ध्यान में रखना होगा, क्योंकि ठगी करने वाले लोग काफ़ी एक्टिव हो चुके हैं, जो बहुत आसानी से ही आपको चूना लगा सकते हैं। ऐसे लोगों से आपको सावधान रहना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बात करते हैं ध्यान रखने योग्य बातें। e shram card का पंजीकरण करने के लिए उम्मीदवार या श्रमिक की जो न्यूनतम आयु है वो 16 वर्ष और अधिकतम आयु 60 वर्ष हो सकती है। उम्मीदवार जो है आयकर दाता नहीं होना चाहिए। ई पी एफ ओ और ई एस आई सी के जो श्रमिक हैं वो इसके लिए पात्र नहीं होंगे। देश के लगभग 38 करोड़ से अधिक कामगार e shram card के लिए पंजीकरण करा सकते हैं। इन श्रमिकों में प्रवासी और कृषि श्रमिक यानी कि जो हमारे किसान भाई हैं वो भी आते हैं। अब बात कर लेते हैं कैसे करें अप्लाई e shram card के लिए। अगर आप चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं। उम्मीदवार e shram card के लिए तीन तरीकों से पंजीकृत करा सकते हैं, जिसके विषय में हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि उम्मीदवार e shram card के लिए आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर के पंजीकरण करा सकते हैं। इसके अलावा आप अपने नज़दीकी सी एस सी के माध्यम से भी जाकर के वहां पे करा सकते हैं। e shram card का पंजीकरण कराने के लिए कामगारों को कुछ ज़रूरी दस्तावेजों की आवश्यकता होगी, जैसे कि आधार कार्ड, आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर और बैंक अकाउंट आदि। इन दस्तावेजों के आधार पर आप बहुत ही आसानी से अपना रजिस्ट्रेशन की जो भी प्रक्रिया होती है आप उसको पूरा कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं e shram card बनवाने के फ़ायदे क्या होते हैं। e shram card को आधिकारिक वेबसाइट या सी एस सी के माध्यम से आप बनवा सकते हैं। कामगारों का ई श्रम पोर्टल पर पंजीकृत होना ज़रूरी है। ई श्रम पोर्टल पर पंजीकृत कामगारों को दो लाख रुपए तक के दुर्घटना बीमा की सुविधा दी जाएगी। यदि दुर्घटना में कामगार की मृत्यु हो जाती है तो उसके परिवार को दो लाख रुपए आवंटित किए जाएंगे। यदि दुर्घटना में कामगार का आंशिक रूप से विकलांग हो जाता है, कोई हाथ पैर कट जाता है उसका, तो उसे एक लाख रुपए दिए जाएंगे। पंजीकृत कामगारों को एक यू एन ए नंबर दिया जाएगा, जो कि उनका वो यूनिवर्सल नंबर होगा। आप इस इस तरीके से अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं और जो भी भारत सरकार और स्टेट सरकार की योजनाएं हैं आप उनका लाभ ले सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। हम फिर से मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।